नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग कंपनीज के बारे में, जो देखा जाए तो रिटेल पब्लिक के बहुत पसंदीदा कंपनी है, क्योंकि कंपनी के जो अभी प्राइस रेंज है वो अभी दस रुपीज़ के नीचे है। तो एक पेनी स्टॉक जैसे है। क्या वो पेनी स्टॉक था? ऐसे बिल्कुल भी नहीं। पहले कंपनी एक हायर लेवल में था। कंपनी लगातार लगातार गिरते गए, क्योंकि इसका जो प्रोमोटर है, इसका जो ओनर है, वो रिलायंस ग्रुप के ही कंपनी से, मतलब रिलायंस ग्रुप के ही ओनर है। तो आप सभी जानते हैं धीरूभाई अंबानी के दो बेटे हैं, एक अनिल अंबानी और दूसरा है आ, आप सभी जानते हैं मुकेश अंबानी। तो अनिल अंबानी बड़े भैया है, मुकेश अंबानी छोटे भैया है। तो इस दोनों जब आ, मतलब दोनों भैया को अलग-अलग बिजनेस को बांटा गया, तब मुकेश अंबानी मतलब बिजनेस को किस तरीके से ग्रोथ किया आप देख सकते हैं, हर कंपनी किस लेवल में पहुंचाया। और अनिल अंबानी उस सारे बिजनेस को टोटली बर्बाद कर दिया और अभी बैंकक्रप्ट भी हो चुके हैं। तो उसी से जुड़े हुए एक कंपनीज के बारे में आज डिस्कस करूंगा जिसका नाम है rcom. तो rcom इंटरनेशनल के बारे में डिस्कस करूंगा, जो एक अनिल अंबानी जी के ही कंपनी है। तो आप सभी जानते हैं अनिल अंबानी जी और मुकेश अंबानी जी दोनों ही भाई-भाई है। तो एक, एक न्यूज यहाँ पे सामने आ रहा है, क्या फिर से rcom इंडस्ट्रीज ग्रोथ हो पाएंगे, फिर से rcom इंडस्ट्रीज खड़ा हो पाएंगे? क्योंकि जो न्यूज सामने आ रहा है वो बहुत, अ, स्ट्रॉन्ग न्यूज माना जा रहा है। तो क्या कितना स्ट्रॉन्ग है, चलो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information update चाहिए तो इस चैनल के ऊपर बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के डिटेल्स के बारे में। तो देखिए rcom मतलब Reliance Communication. तो Reliance Communication आप सभी जानते हैं अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप के, अ, कंपनी से। आज देखा जाए तो एक टाइम आप एक बार मैं चार्ट पैटर्न आपको दिखा रहा हूँ। देखिए आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो कंपनी एक टाइम आठ सौ रुपीज़ के आसपास चल रहा था। कंपनी जब स्टार्ट हुआ तब इसका टाइम पीरियड था दो हज़ार छह में। दो हज़ार छह से कंपनी लेकर कंपनी करीबन करीबन साढ़े तीन सौ रुपीज़ के आसपास, अ, कंपनी प्राइस देखने को मिला था। उसके बाद देखिए कंपनी कितने शानदार रैली दिखाया और साढ़े तीन सौ से आठ सौ रुपीज़ तक जर्नी किया। तो इत-, यहाँ तक तो जर्नी ठीक ठाक था। उसके बाद कंपनी में देखिए लगातार लगातार गिरावट हुआ और स्टॉक में किस तरीके से क्रैश हुआ आप देख सकते हैं। और आज कंपनी 99% लॉसेस में चल रहा है, 99%। तो एक परसेंट ही बचा हुआ है और इस एक परसेंट से में ही ज़्यादा से ज़्यादा रिटेल निवेशक निवेश करना चाहते हैं।
तो यहाँ पे आप देखेंगे तो कंपनी ने क्या अनाउंसमेंट किया जिसके कारण रिलायंस के ऊपर एक अच्छा खासा टारगेट रखा जा रहा है। तो यहाँ पे मैं न्यूज़ के बारे में बात करूँ तो मैं डायरेक्ट आपको एक न्यूज़ दिखा देता हूँ जो टोटली फाइनेंशियल एक्सप्रेस के ऊपर दिया गया है। तो फाइनेंशियल एक्सप्रेस में ऊपर क्या बताया जा रहा है आप देख सकते हैं, Jio propose to deposit. Jio propose deposit मतलब क्या है? जियो आप सभी जानते हैं रिलायंस मतलब मुकेश अंबानी जी का कंपनी है, तो वो प्रपोज कर रहा है डिपॉजिट करने के लिए कितना, 3720 करोड़ के आसपास। तो रिलायंस जियो प्रो, मतलब प्रपोज टू डिपॉजिट रुपीज 3700 करोड़ के आसपास, 720 करोड़ के आसपास इन यहाँ पे देखिए escrow accounts to acquire D RCom tower. तो rcom का जो टावर्स है, जो फाइबर एसेट है, वो एसेट यहाँ पे कौन लेने वाला है, वो एक्वायर कौन करने वाला है, जियो। इसका मतलब उसका भैया का जो कंपनीज है, जो कंपनीज का जो जितने सारे टावर्स है, जितने सारे फाइबर्स एसेट है, जो फाइबर्स वो बिछा के रखे हैं, तो वो तो अभी यूजेबल नहीं हो रहा है, क्योंकि उस, उस प्रोडक्ट को रिलायंस जियो ने क्या किया, उसको खरीदना चाहा, उसके लिए वो डिपॉजिट करना चाहते हैं 3720 करोड़ का। और यही न्यूज आने के बाद स्टॉक में 5% अपर सर्किट देखने को मिला था। लोगों के मन में ये आ गया था कि अभी मतलब rcom इंडस्ट्रीज रिलायंस के साथ जुड़ रहे हैं तो इसका मतलब rcom इंडस्ट्रीज बड़ा हो जाएगा, बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। ऐसे बिल्कुल भी नहीं। कंपनी क्या बोल रहा है वो ध्यान से समझ लेना कि जियो बता रहा है कि मैं आपका जो टावर्स है, आपका जो फाइबर्स है, वो एसेट में लेना चाहता हूँ, जिसके लिए आपको 3700 करोड़ में डिपॉजिट देना चाहता हूँ। मैं उसको यूज़ करूँगा, उसके लिए मैं इतना पैसा आपको देना चाहता हूँ। देखिए इस पैसे से मतलब क्या होगा, वो डिपॉजिट दे रहा है। मान के चले कल जाकर अगर रिलायंस जियो बता देंगे कि मैं आ, आपका टावर्स नहीं लूँगा, आपका फैब्रिक नहीं लूँगा, सॉरी फाइबर नहीं लूँगा, तो वो डिपॉजिट उसको वापस देना पड़ेगा। तो ऐसे न्यूज को देखकर आपको इतना खुश होने का जरूरत नहीं कि RCom telecom sorry RCom industries Reliance communication एक बहुत बड़ा कुछ तीर मार देंगे, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। आप देख सकते हैं telecom operator Jio has propose to deposit three hundred seven three thousand seven hundred twenty crore in an यहाँ पे देखिए escrow account to complete the acquisition Reliance Infratel which in यहाँ पे देखिए अंडरगोइंग लिक्विडिटी लिक्विडेशन प्रोसेस। तो Billionaire Mukesh Ambani ji run Jio placed the bid of 3720 crore November 2019। 2019 से इस तरीके से बातचीत चला था, आज जाकर फाइनल हुआ। एक्वा टावर्स एंड यहाँ पे देखिए फाइबर एसेट और साथ ही साथ डेप्थ जो है उसके ऊपर डेप्थ जो है वो भी वो मिटाएँगे इस पैसे से, इस तरीके से कुछ बातचीत हुआ है। तो young his young brother Anil Ambani manage firm Reliance communication. तो Reliance Communication का फर्म मतलब मेरे मुझे लगता है अभी Reliance Communication का जो जो चीज़ है, जो जो पड़े हुए हैं, वो मुकेश अंबानी जी सस्ते दामों में उसको खरीद लेंगे और साथ ही साथ वो एक्वायर भी करेंगे। तो इस तरीके से कुछ बातचीत देखने को मिला है। तो इसमें आप सोच, आप ऐसे मत सोच लेना कि रिलायंस जो मतलब कम्युनिकेशन है वो फिर से खड़ा हो पाएँगे, फिर से वो तेज़ी से भागेंगे। तो आपको न्यूज़ के बारे में इसीलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको सारे के सारे जानकारी ठीक ठाक से मिले तभी आपको अच्छे कंपनी के ऊपर रहने के लिए मौका मिलेगा। तो मैं एक चीज़ आपको और भी दिखाना चाहूँगा, वो है यहाँ पे एक चीज़ देखिए, देखिए आर आई टी एल तो Reliance Industries Telecom Limited has fibre asset around 1.78 lakh. तो देखिए जो, जो रूट है मतलब 1.78 लाख रूट किलोमीटर वो बिछा के रखा। Around 43,540 mobile towers across the countries. तो सोचिए जियो ने कितना फायदा लूटा, जियो ने आपको कितने पैसे देकर इतना ज़्यादा टावर्स, इतने ज़्यादा किलोमीटर्स का जो फाइबर्स है वो अभी यूज़ करेंगे। तो यही खासियत मिलेगा किसको, रिलायंस को। तो आर आई टी एल जो is it holding company for the tower of fibre asset RCom. तो R I R I T L का मतलब होल्डिंग कंपनी किसका है, rcom का। तो इसका सीधा सीधा ऑब्वियसली प्रॉफिट रेशियो जाएगा किसको, rcom को। तो देखिए प्रॉफिट रिलायंस यहाँ पे देखिए project properties management services limited. तो अभी आपको ये देखना है कि रिलायंस मतलब मुकेश अंबानी जी आ, खुद के भैया का ऊपर जो मतलब जो एसेट था वो एसेट को एक एक करके वो एक्वायर कर रहे हैं, एक्वायर नहीं कहूँगा, वो डिपॉजिट कर रहे हैं उसको यूज़ करने के लिए। तो इसके लिए rcom इंडस्ट्रीज बहुत बड़ा कुछ तीर मार देगा, मतलब तीर मारेंगे, ऐसे बिल्कुल भी हो नहीं सकता। तो आपको देखना है क्या इस कंपनी में सही में कुछ बचा है कि बर्बाद हो चुके हैं। देखिए एक टाइम कंपनी का मार्केट कैप कितना ज़्यादा था, आज 600 करोड़ के आसपास मार्केट करोड़ हो चुके हैं। एक माइक्रो कैप टाइप कंपनी अभी बन चुके हैं। तो कंपनी के जो इंडस्ट्रीज़ है उस इंडस्ट्रीज से बिलोंग करूँ तो टेलीकॉम सर्विसेज इंडस्ट्रीज़ में कंपनी का नाम आज सबसे नीचे आ गया, एक टाइम सबसे ऊपर था। तो यही आपको देखना चाहिए कि कंपनी में निवेश करके बहुत सारे लोग क्या करते हैं, उस कंपनी को भूल जाते हैं कि उसको लगता है मैं 10 साल 20 साल 30 साल भूल जाऊँ तो मुझे अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। ऐसे बिल्कुल मत करिएगा, हमेशा कंपनी के ऊपर अपडेट रहेगा।
एटलीस्ट हर क्वार्टर में, एटलीस्ट एक साल के अंदर अंदर आप एक बार डेटा तो जरूर चेक करिए, क्या कंपनी सही दिशा में जा रहा है कि नहीं जा रहा है। अगर इसका इन्वेस्टर देखेंगे तो प्रोमोटर भी इस कंपनी को माल बेचकर भाग गया, एफ I S D S के पास तो ना के बराबर होल्डिंग है, बाकी माल किसने उठाया? पब्लिक ने। क्योंकि पब्लिक इस तरीके से कंपनीज के ऊपर खुश हो जाता है, उसको लगता है चलो मैं सर एक रुपया में निवेश कर दूं, अगर वो दो रुपया हो जाए तो मेरे फंड डबल हो जाएगा, तो ऐसे सोचकर निवेश करें। ऐसे आपको दिया भी है, मैं ये नहीं कहूँगा कि कंपनी नहीं दिया। अगर आपको चार्ट पैटर्न दिखा जाए तो कोविड के सिचुएशन में इसका प्राइस कितना आ गया था, ओनली पचास पैसे के आसपास। वहाँ से कितना गया, करीबन करीबन ये जो हाई किया पाँच रुपीज़ के आसपास। इसका मतलब दस गुना कंपनी आपको रिटर्न दिया, दस गुना। मगर मैं एक चीज़ जरूर कहूँगा, कितने सारे लोगों ने इस दस गुना का रिटर्न मिला उसको, दस गुना तक वो होल्ड किया, किसी भी नहीं किया। मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ किसी भी ने नहीं किया, क्योंकि अगर वो मान के चले दस हजार भी इसके ऊपर निवेश करके रखे थे ना, अगर उसका फंड बीस हजार दिखा दिया, इसका मतलब पचास पैसे से वो एक रुपया हो गया ना, वो तो कहेंगे चलो मेरा तो प-, फंड डबल हो गया, मैं निकल जाता हूँ। तो वो पाँच रुपया तो बहुत दूर की बात, वो मुझे लगता है पचास पैसा भी होल्ड करने का कैपेबिलिटी रखते हैं इस तरीके से कंपनी के ऊपर। तो ये तो ट्रेडिंग वाला काम हो गया, वो इन्वेस्टमेंट का काम कहाँ पे हुआ। तो आपको मैं जरूर कहूँगा आपको सही इन्वेस्टर बनना है, लॉन्ग टर्म मिशन के लिए कोई भी कंपनी पर रहना है तो इस तरीके से कंपनी से दूर रहिए। देखिए मेरे खुद के ओपिनियन है, आपको मैं ये नहीं कहूँगा कि कल जाके आप पूरा माल बेच दीजिएगा, आप आपके ओपिनियन के हिसाब से काम करिए, आपके रिसर्च के हिसाब से काम करिए। तो ये था मेरा एनालिसिस। तो मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करना, और ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, कोई बाई एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं था। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो देखने के लिए लास्ट तक बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।